हे दोस्तों, SonyLIV ने अपने streaming service में कई चेंजेस किए हैं जिसे लोग पॉपुलरली SonyLIV 2.0 कह रहे हैं। तो उसी के बारे में आज हम बात करने वाले हैं कि आखिर क्या-क्या चेंजेस हुए हैं SonyLIV में और क्या इन चेंजेस से, इस update से SonyLIV one of the top streaming apps बन जाएगा इंडिया का या नहीं। तो without wasting any time let's get started. तो दोस्तों, जो सबसे पहली चीज़ चेंज हुई है SonyLIV में वो है SonyLIV का लोगो। पहले इसका लोगो सोनी के चैनल्स की तरह था, लेकिन अब इसको चेंज करके थोड़ा अलग कर दिया गया है। उसके बाद इन्होंने इसका UI भी चेंज किया है। पहले इसका UI bright colour का था, लेकिन अब इसका जो UI है वो डार्क कलर हो गया है और दिखने में जो ये डार्क UI है ये ज़्यादा अच्छा दिखता है। उसके बाद SonyLIV ने अपना प्लेयर चेंज किया है। इसके जो भी मूवीज़ है, टीवी शोज़ थे, वो पहले एक अलग प्लेयर में प्ले होते थे और अब एक अलग प्लेयर में प्ले होते हैं। तो अभी वाला जो प्लेयर है वो पुराने वाले प्लेयर से ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि पुराने वाले प्लेयर में स्मार्ट टीवी ऐप जो था SonyLIV का, उसमें अच्छी तरह आप फास्ट फॉरवर्ड या रिवाइंड नहीं कर सकते थे और बहुत एनोइंग था। लेकिन अभी वाला जो प्लेयर है वो पुराने वाले प्लेयर से बेहतर है। उसके बाद इन्होंने और कुछ छोटे-छोटे चेंजेस किए हैं या फिर नए-नए छोटे फीचर्स ऐड किए हैं। जैसे कि पहले अगर आप मूवीज़ वाले सेक्शन को क्लिक करते थे SonyLIV के स्मार्ट टीवी ऐप में तो खाली दो कैटेगरीज ही मिलते थे आपको, बॉलीवुड मूवीज़ और हॉलीवुड मूवीज़। लेकिन अब जो है यहाँ पे आपको और लैंग्वेजेस के भी कैटेगरीज मिलते हैं, साथ में आपको जानरे के भी कैटेगरीज मिल जाते हैं, जैसे best of action, best of comedy, इस टाइप से। तो ये भी एक छोटा सा अच्छा update है। इसी तरह इन्होंने जो SonyLIV का स्मार्ट टीवी ऐप है उसमें लॉगिन करने का सिस्टम चेंज कर दिया है। पहले आपको अपने ईमेल या फिर मोबाइल नंबर से लॉगिन करना पड़ता था उसी में टाइप करके, लेकिन अब आपको SonyLIV के एंड्रॉयड टीवी ऐप में एक कोड मिलेगा। उस कोड को आपको SonyLIV के स्मार्टफोन ऐप या उसके वेबसाइट में एंटर करना होगा लॉगिन करने के बाद, फिर आप आपके स्मार्ट टीवी ऐप में लॉगिन हो जाएंगे। साथ में SonyLIV ने अपने ऐप्स में ट्रेलर के ऑटो प्ले का भी फीचर ऐड किया है, जिससे जो भी शोज होते हैं होम स्क्रीन में उनका ट्रेलर जो है अपने आप प्ले करना शुरू कर देता है। ऐसे your honour का शुरू हो जाता है अगर आप अभी देखेंगे तो SonyLIV के ऐप को खोल कर। तो इस तरह से इन्होंने कुछ और छोटे-छोटे चेंजेस किए हैं। और कंटेंट की बात करें तो इन्होंने ज़्यादा कुछ ऐड किया नहीं है, खाली तीन ओरिजिनल्स ऐड किए हैं। और ये, ये भी प्रॉमिस कर रहे हैं कि हर फ्राइडे को ये कुछ ना कुछ नया कंटेंट ऐड करेंगे। और इसके अलावा जो बाकी का कंटेंट था वो सेम ही है SonyLIV में। उसके बाद एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये भी है कि SonyLIV ने अपना प्राइस जो है वो डबल कर दिया है। पहले इसका जो प्राइस था वो था rupees four ninety nine one year के लिए, लेकिन अब रुपीज़ नाइन नाइन्टी नाइन हो चुका है वन ईयर के लिए। साथ में ये जो पैकेजेस हैं ये आपको हाफ ईयरली और मंथली पैकेजेस के फॉर्म में भी मिल जाते हैं। मंथली वाले पैकेज का जो प्राइस है वो है रुपीज़ टू नाइन्टी नाइन और हाफ ईयरली वाले पैकेज का जो प्राइस है वो है रुपीज़ सिक्स नाइन्टी नाइन। और अगर SonyLIV ने ये जो प्राइस इंक्रीज़ किया है, प्राइस डबल किया है, ये सिर्फ अपने चेंजेस के लिए किए हैं, तो मुझे नहीं लगता कि उतने कुछ खास चेंजेस किए हैं SonyLIV ने, क्योंकि यहाँ पे एक्स्ट्रा कंटेंट के नाम पे आपको सिर्फ तीन नए ओरिजिनल्स मिल रहे हैं। अगर आप देखेंगे जब हॉटस्टार Disney Plus Hotstar बना तो उसमें पूरा डिज्नी का बहुत ज़्यादा कंटेंट ऐड हो गया और उसके लिए उसने जो भी अपना प्राइस है इंक्रीज़ किया था। लेकिन यहाँ अभी के डेट पे इसमें सिर्फ तीन नए ओरिजिनल्स हैं और इन्होंने ये जो चेंजेस किए हैं इससे ऐसा तो नहीं है कि ये बेस्ट OTT ऐप बन गया है। इसमें अभी भी बहुत ज़्यादा बग्स हैं, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हैं। अगर आप SonyLIV के प्ले स्टोर पेज पे जाके देखेंगे तो आपको बहुत सारे बैड रिव्यूज़ मिल जाएंगे, जो भी लोग इसमें कंप्लेन कर रहे हैं, बहुत सारे प्रॉब्लम्स आ रहे हैं लोगों को। भले ही उसने प्राइस इंक्रीज़ करके अपना प्राइस जो है जी फाइव और अमेजॉन प्राइम वीडियो के जो प्राइजेस हैं उससे इक्वल कर लिया है, क्योंकि अगर आप देखेंगे जब इसका प्राइस फोर नाइन्टी नाइन था तो ऐसा लग सकता था लोगों को कि ये चीप है तो उतना कुछ खास नहीं होगा, लेकिन अब जो है प्राइस इंक्रीज़ किया है तो ये जो चीज़ है ये तो मतलब इक्वल हो गई है कि ये भी उतने ही प्राइस का है। लेकिन मुझे नहीं लगता कि मोस्ट चीज़ों में ही अमेजॉन प्राइम वीडियो से जीत पाएगा। अमेजॉन प्राइम वीडियो SonyLIV से अभी भी बहुत ज़्यादा बेहतर है। साथ में SonyLIV में एक और प्रॉब्लम है कि इसके जो मूवीज़ हैं, अगर आप जाके देखेंगे मूवीज़ पर क्लिक करके तो उसमें जो सेक्शंस होते हैं वो बहुत छोटे छोटे सेक्शंस हैं। मतलब अगर आप दो बार या एक बार क्लिक करेंगे उसके एरो को तो वो जो है पूरा सेक्शन ख़त्म हो जाएगा, उसमें जो भी मूवी का लिस्ट है। और वैसे ही सभी सेक्शंस के साथ है। उसी को अगर आप कंपेयर करेंगे अमेजॉन प्राइम वीडियो और Disney Plus Hotstar के साथ, उसमें आपको हर सेक्शन में बहुत ज़्यादा मूवीज़ मिलती हैं। इससे हम या तो ये मान सकते हैं कि SonyLIV के पास उतना ज़्यादा कंटेंट नहीं है मूवीज़ के मामले में, या फिर SonyLIV का जो प्रेजेंटेशन है अपने मूवीज़ का वो ठीक नहीं है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं अभी भी SonyLIV में बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं, क्योंकि कम से कम इसको अपने जो बग्स हैं, ये जो प्रॉब्लम्स हैं, इन सबको तो फिक्स कर लेना चाहिए कि ऐप बीच में ही बंद हो जाता है और वो सब। तो आखिर में मुझे नहीं लगता कि ये update से SonyLIV कुछ उतना एकदम बड़ा streaming service, उतना बेस्ट streaming service टाइप से बन गया है, वो अभी भी नीचे में ही है स्ट्रीमिंग सर्विसेज के मामले में। तो इस वीडियो में हमने देखा कि SonyLIV में क्या क्या चेंजेस हुए हैं, लेकिन अगर आप SonyLIV के बारे में और डिटेल में जाना चाहते हैं कि इसमें किस टाइप का कंटेंट है, स्पोर्ट्स में क्या कंटेंट है वो सब, तो उसकी वीडियो आपको आई बटन में मिल जाएगी। तो इस वीडियो में बस इतना ही था। Thanks for watching, keep watching Techno Vaibhav.